The Kapil Sharma के शो में खुला एक राज। गेम के चक्कर में टूटने वाले थे ये म्यूजिक डायरेक्टर की जोड़ी। आइए मैं आपको बताऊंगी पूरे माजरे के बारे में इस वीडियो में। नमस्कार, मैं स्निग्धा स्वागत करती हूँ आपका BIG Headlines पर। आपको बता दें the Kapil Sharma show में कपिल के मेहमान हैं संगीत निर्देशक की जोड़ी Sachin jigar. इस जोड़ी ने शो में बातचीत के दौरान कई दिलचस्प खुलासे किए और जब Kapil Sharma ने इनके आगे की फिल्मों के गाना गाने की इच्छा जताई तो दोनों ने कुछ इस तरह किया और Kapil Sharma का टेस्ट पास हुआ या फेल, आइए मैं आपको बताऊंगी। Kapil Sharma ने तीनों मेहमानों यानी Sachin jigar और दिव्य कुमार के साथ सवाल किए और काम करने के लिए अपने शुरुआती दिनों के बारे में बताए और साथ ही साथ जवाब में दिव्य कुमार ने एक किस्सा शेयर करते हुए एक लाजवाब खुलासा भी किया कि उन लोग तीनों की जोड़ी कैसे टूटने वाली थी और क्या कुछ हुआ था और पूरे माजरे के बारे में आपको बता दें कि Kapil Sharma के शो में बताया था। साथ ही साथ उन्होंने यह कहा था कि जब मैं एक असिस्टेंट के तौर पर नया-नया ज्वाइन हुआ था तो वह मेरे लिए बहुत बड़ा अवसर था। मैं संगीत और गाने बनाना सीखना चाहता था और मुझे प्रोग्रामिंग का बहुत शौक था। मैंने Sachin jigar की जोड़ी के पास आ, काम करना शुरू किया था, लेकिन यह नहीं पता था कि उनके साथ काम करने का और हम तीनों की जोड़ी ऐसी बन जाएगी, ऐसा मौका भी मिलेगा। काम तो मिल गया था, साथ ही मुझे रहने के लिए काम की जगह पर ही रूम भी दे दिया गया था। हमने पहली फिल्म हम तुम शबाना की थी और उस फिल्म के बैकग्राउंड स्कोर को उनका रात दिन काम लगातार चलने के बाद से हम लोगों ने तीनों ने एक बहुत ही प्यारा म्यूजिक बनाया था। असल में फिल्म में म्यूजिक का काम क्या होता है और इसमें कितनी मेहनत लगती है यह उन्हें सही तौर पर उस टाइम पर ही पता चल पाया जब तीनों ने साथ मिलकर काम किया था और तीनों की जोड़ी लाजवाब थी। उसने उन्होंने यह भी कहा है कि उन्हें मौका मिल गया था तो वह रात भर काम कर रहे थे। काम के चक्कर में उन्होंने स्टूडियो से बाहर ही निकलना छोड़ दिया था, वह निकल नहीं पाए थे। बहुत सारा काम हो गया था और गंभीरता से वह काम कर रहे थे। फिर उन्होंने एक किस्से के बारे में बताई है जिस किस्से में उन्होंने बताया कि क्या हुआ था। एक दिन जब वह Sachin और Jigar को देखने के लिए बाहर गए थे तब वह देख चुके थे कि दोनों तो गेम खेल रहे हैं। तभी उन्होंने सोचा कि इन्होंने इसलिए मुझे हायर किया है कि दोनों गेम खेल सके। कुछ दो, कुछ दिनों बाद दोनों ने मुझे कहा कि अगर तुम ऐसा काम करने लगे तो चार दिन में बैकग्राउंड स्कोर का काम खत्म हो जाएगा और थोड़ा बाहर आया करो, हम लोगों के साथ बैठा करो। तो इस तरीके से Sachin jigar ने उन्हें भी बोला कि अगर ऐसा काम करोगे तो बहुत जल्दी काम खत्म हो जाएगा। लेकिन उनकी मेंटालिटी ऐसी हो गई थी, उन्हें ऐसा लगा था कि ये लोग दोनों अपने गेम के चक्कर में मुझे सिर्फ काम पर करवा रहे हैं। मेरे लिए यह सम्मान की बात थी कि मैं Sachin jigar के साथ गाना कर रहा था। धीरे धीरे मैं भी इसमें ढलने लगा और उनके साथ मैं भी खेलने लगा। एक दिन हम चारों यानी Sachin jigar, प्रिया यानी Jigar की पत्नी और मैं मोनोपोली गेम खेल रहे थे। इस खेल के दौरान Sachin jigar ने ऐसा झगड़ा किया कि मैं कांप उठा और मैंने प्रिया से पूछा कि यह अपनी जोड़ी तो नहीं तोड़ देंगे ना? दोनों ऐसे झगड़ा कर रहे थे कि ये तो पूरे डर से गए थे और इन्होंने डर के मारे ऐसे कांपे और इन्होंने सीधे से Jigar की पत्नी यानी प्रिया से पूछ डाल कि कहीं इन दोनों की जोड़ी तो नहीं टूट जाएगी। प्रिया ने एकदम आराम से कहा कि कुछ नहीं होगा, ऐसे नहीं होगा, एक घंटे में वापस सब सही हो जाएगा और दोनों शांत हो जाएंगे। और फिर क्या हुआ, Sachin और Jigar की जोड़ी एज यूजुअल बनी पड़ी। झगड़े वगड़े तो होते रहते हैं, लेकिन फिलहाल आपको बता दें कि Kapil Sharma के सेट पर यह बहुत बड़ा खुलासा हुआ था कि Sachin और Jigar दोनों जो म्यूजिक कंपोजर हैं, इन दोनों की जोड़ी टूटने वाली थी एक छोटे से झगड़े को लेकर। लेकिन यह छोटे मोटे झगड़े तो चलते रहते हैं आमतौर पे दोस्तों के बीच। आप भी बताइए अपनी राय इस वीडियो को लेकर और तमाम बॉलीवुड खबरों के लिए बने रहें हमारे चैनल के साथ।